नमस्कार दोस्तों, Vrat Vidhi Upay में सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे महाशिवरात्रि, भगवान शिव जी की सबसे महान पर्व महाशिवरात्रि, जिस दिन शिव जी बड़े प्रसन्न रहते हैं। मान्यता अनुसार इस दिन भगवान शिव जी के साथ माता पार्वती की विवाह संपन्न हुआ था। पुरुष और प्रकृति के मिलन के स्वरूप देखे जाने वाले इस महान रात्रि का बहुत ज़्यादा महत्व है। दोस्तों, कुछ रात्रियाँ ऐसी होती है जो सिद्धि के लिए, तपस्या के लिए होते हैं, जिसमें मनुष्य बहुत ज़्यादा तप जप करके, बहुत पूजा अर्चना करके, उपासना करके भगवान शिव जी को, भगवान को मना लेते हैं और इस दिन कई सारे सिद्धि की प्राप्ति करते हैं। ऐसे ही एक रात है महाशिवरात्रि, ऐसे ही रात होता है जन्माष्टमी के रात, और ऐसे ही रात होता है शरद पूर्णिमा तथा दीपावली के रात। ये सारे रात्रियाँ कुछ ऐसे हैं जो एकदम बाकी दिनों से, बाकी रात्रियों से बहुत ज़्यादा अलग है, महत्वपूर्ण है और सिद्धि प्राप्ति के लिए सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। शिवरात्रि के दिन भगवान शिव जी बड़े प्रसन्न रहते हैं और इस दिन कुछ चीज़ें ऐसे होते हैं जो भगवान शिव जी के ऊपर अगर चढ़ा दिया जाए, अर्पण कर दिया जाए तो भगवान शिव जी बड़ा खुश हो जाते हैं। भोलेनाथ भोले भंडारी है और खुश होके दोनों हाथों से आशीर्वाद करते हैं, हमारा सारा दुख पीड़ा हरण कर लेते हैं। बस मन के विश्वास के साथ, पूर्ण आत्मसमर्पण के साथ भगवान जी के शरण में जाना चाहिए। दोस्तों, भगवान जी को सबसे प्रिय होते हैं बेलपत्र। बेलपत्र जिसने इस बार भगवान जी के ऊपर चढ़ा दिया, मान लो उनकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो गई। तीन पल्लव युक्त बेलपत्र को भगवान शिव जी के त्रिनेत्र के साथ तुलना की जाती है और बेलपत्र को त्रिदेव का प्रतीक भी माना जाता है। बेलपत्र कटा-फटा नहीं होनी चाहिए, इसमें किसी प्रकार का चक्र नहीं बना होना चाहिए और धो के साफ करके इसमें चंदन लेप के फिर भगवान शिव जी को अर्पण करना चाहिए। चंदन अगर आप लेप सकते हैं लेपे, नहीं तो यहाँ पे ओम लिख सकते हैं, नमः शिवाय लिख सकते हैं, ओम नमः शिवाय लिख सकते हैं, राम नाम लिख सकते हैं। इस नाम के ऊपर भग-, लिख के भगवान शिव जी के शिवलिंग के ऊपर चढ़ा देने से आपके सभी प्रकार के मनोकामनाएं पूर्ण होते हैं, जीवन में सुख समृद्धि आती है। ऐसे करके भगवान का पूजा करने से आपके घर में जो भी कलह क्लेश चल रहा है उससे भी मुक्ति मिलती है। इसके बाद आते हैं, मैं दूसरे नंबर पे आती हूँ, वो है भांग। भगवान शिव जी को भांग बड़े प्रिय होते हैं और भांग कई सारे जड़ी बूटियों में से एक जड़ी बूटी है जो कि भगवान शिव जी को उस समय भगवान लोग, देवता लोग भगवान शिव जी को दिए थे, जिस समय वो हलाहल विष पान करके बड़े ही जलन हो रहा था, उनको बहुत ही तकलीफ में थे। उस समय सभी देवताओं ने कई सारे जड़ी बूटियां भगवान शिव जी को दिए थे।
जिसमें से यह भी एक था जिससे लेकर भगवान शिव जी को काफ़ी आराम मिला था और इसीलिए इस समय से उनको भांग भी बड़ा प्रिय है। भांग थोड़ा हमें परहेज़ करना चाहिए। जो भक्त पूजा कर रहे हैं, उपवास रख रहे हैं, व्रत रखे हैं, वो अगर प्रसाद स्वरूप भांग ले भी रहे हैं तो खूब अल्प परिमाण में लेना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा भांग लेने से आपके आपके ऊपर संतुलन बिगड़ जाता है, कंट्रोल नहीं रहता है और ऐसा हमें बिल्कुल नहीं करना है। भगवान शिव जी के समय अपने मन के ऊपर, तन के ऊपर, विचार के ऊपर पूरी कंट्रोल होनी चाहिए हमें, जिससे कि हमें पूरे तन मन वचन विचार से भगवान शिव जी में लीन हो सके। जब भी कोई पूजा करते हैं, हम भगवान को मनाते हैं, तो उस चीज़ में हमें संपूर्ण आत्मसमर्पण के साथ लीन होना चाहिए, नहीं तो ये पूजा करना और नहीं करना दोनों एक समान होते हैं। इसके बाद ऐसे ही बहुत सारे जड़ी बूटियों में से एक था धतूरा, जो विष की प्रभाव को कम कर रहा था। ये भी बहुत प्रिय होते हैं भगवान शिव जी को। इस दिन भगवान शिव को धतूरा चढ़ा चढ़ा देना चाहिए, इससे मनोकामनाएं पूर्ण होते हैं, भगवान शिव जी बड़े प्रसन्न होते हैं। और इस तरह का जो भी मान्यता अनुसार जो महाशिवरात्रि के दिन था, इस दिन सभी देवताओं ने भगवान शिव जी की हलाहल विष का असर कम करने के लिए बहुत सारे जड़ी बूटियाँ चढ़ाए थे। इसीलिए इस दिन चढ़ाए गए सभी जड़ी बूटियाँ भगवान शिव जी को बहुत प्रिय होते हैं, जिसमें से धतूरा भी एक है। इसके बाद चार नंबर पे आती हूँ। चार नंबर पे आपको चढ़ाना है गंगा जल। जब धरती में गंगा आने वाले थे तो गंगा का प्रचंड प्रभाव ये धरती सहन नहीं कर पाती थी। ऐसे में गंगा धरती में कैसे आती थी, इसी का, इस समस्या का समाधान किए थे भगवान शिव जी। भोलेनाथ ने अपने जटाओं में गंगा को धारण किया और जटा से सौम्य रूप में गंगा फिर धरती में आई। और इसी तरह से माँ गंगा सबसे ज़्यादा पवित्र नदी माना जाता है और आज भी गंगा जल का एक एक छोटा सा बूंद भी अगर हमारे ऊपर आ जाए, हमारे ऊपर गिर जाए तो हम पवित्र हो जाते हैं, शुद्ध हो जाते हैं। इसीलिए गंगा जल भगवान शिव जी को बहुत प्रिय होते हैं और इनको बहुत ठंडक मिलती है। इसीलिए गंगा से जरूर स्नान करवाना चाहिए तथा अभिषेक करना चाहिए। और लास्ट में एक बात और बताती हूँ, संसार में मिठास बहुत ज़रूरी है। संसार में, परिवार में, आपसी रिश्ते में अगर मिठास नहीं है, अगर रिश्ता में कलह क्लेश, लड़ाई झगड़ा, मनमानी इत्यादि चल रहा है तो वो घर टूट जाता है। ऐसे में घर में मिठास लाने के लिए, संसार में अच्छे से रिश्ता बना के रखने के लिए भगवान शिव जी को चढ़ाना चाहिए गन्ने का रस। गन्ना मिठास के प्रतीक होता है और भगवान को बहुत प्रिय भी होते हैं।
इस दिन भोलेनाथ को जो भी गन्ने का रस से स्नान करवाते हैं, अभिषेक करवाते हैं, उनके जीवन में मिठास कभी कम नहीं होती है। सुख समृद्धि के साथ साथ रिश्तों में भी बहुत अच्छा संबंध रहता है। पति पत्नियों को दोनों को साथ में भगवान शिव जी की गन्ने के रस से अभिषेक करना चाहिए। इससे रिश्ता काफ़ी मजबूत बांधते हैं। मान्यता अनुसार अगर रिश्ता बहुत ज़्यादा ख़राब भी हो चुका है और इस दिन अगर पति पत्नी दोनों साथ में मिलके गन्ने का रस से भगवान शिव का अभिषेक करें तो उनके रिश्ते में धीरे धीरे सुधार आते हैं। माता पार्वती से हाथ जोड़ करके दोनों मिलके यही प्रार्थना करें कि भगवान हमारे रिश्ता भी आपके तरह पवित्र, निर्मल और सुंदर बनाओ, ताकि हम भी अपने संसार में, अपने घर में खुश रह सके, भविष्य हमारा भी उज्जवल हो सके, आपके आशीर्वाद से सब कुछ सही हो सके। इस तरह से भगवान से आशीर्वाद मांगने के बाद आप भगवान का बढ़िया तरीके से पूजा करें और इसी तरह से ये पांच चीज़ अगर भगवान शिव जी के ऊपर चढ़ा दिया जाए तो आपका सभी प्रकार का दुख, कष्ट, पीड़ा से आपको मुक्ति मिलती है। भगवान शिव जी इस दिन साकार रूप में प्रकट हुए थे, शिवलिंग के रूप में प्रकट हुए थे और इस दिन बड़े खुश मिजाज में रहते हैं। भक्तों के द्वारा चढ़ाया गया दिल से कोई भी चीज़ वो स्वीकार कर लेते हैं और आशीर्वाद करते हैं। दोस्तों, वीडियो अगर अच्छा लगा है लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें, आपका कमेंट पढ़ना हमें बहुत अच्छा लगता है। शेयर करें ताकि लोगों को भी महाशिवरात्रि के ये उपाय के बारे में पता चले। आपके एक लाइक, एक सब्सक्रिप्शन हमारे लिए बहुत महत्व रखते हैं। प्लीज़ सपोर्ट अस। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव।